Hi everyone and welcome back to Motor Planet. Guys अगर मैं इस लोगो को यहाँ से छुपा देता हूँ तो शायद आप ये चीज नहीं पता लगा पाए कि ये टोयोटा अर्बन क्रूजर है या फिर Maruti Suzuki Grand Vitara. But जब मैंने यहाँ से अपना हाथ हटाया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सुजुकी की यहाँ पे आपको बैजिंग देखने को मिलती है, जो कि बताती है कि अभी इस वक्त हम बैठे हैं Maruti Suzuki Grand Vitara के अंदर। और अगर मैं गाइस पूरे टोयोटा के लाइनअप की बात करूँ तो टोयोटा के पास ऑलरेडी काफी सारे प्रीमियम कार्स हैं इंडिया में, जो कि अर्बन क्रूजर हाईराइडर से ऊपर है, जैसे कि फॉर्च्यूनर हो गई, इनोवा हो गई, लैंड क्रूजर हो गई, कैमरी हो गई। तो इस टाइप की कार टोयोटा के पास ऑलरेडी अवेलेबल है। लेकिन जब बात करूं Maruti Suzuki की, तो यहाँ पे एक grand vitara जो है मिड साइज एसयूवी है, यही सबसे प्रीमियम प्रोडक्ट बन चुका है पूरे Maruti Suzuki लाइनअप का। और यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये प्रीमियम प्रोडक्ट Maruti Suzuki का आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन रहेगा या फिर नहीं। Grand vitara नेम से इंडियंस काफी ज्यादा फैमिलियर इसलिए थे क्योंकि ओल्ड जनरेशन की जो grand vitara आती थी वो हर किसी की कभी ना कभी एक ड्रीम कार हुआ करती थी। बट ये वाली grand vitara कंप्लीटली डिफरेंट है अपनी पुरानी वाली grand vitara के कंपैरिजन में। By the way guys, Grand Vitara की प्राइस लिस्ट अभी लीक हुई है कुछ दिन पहले और इसके बेस वेरिएंट का ex-showroom कॉस्ट की स्पेकुलेशन लगाई जा रही है 9.50 लाख से। अगर सही मायनों में grand vitara 9.50 लाख से स्टार्ट हो जाती है तो डेफिनेटली ये आपके लिए काफी अच्छा प्रोडक्ट रहने वाली है। तो जहां कुछ कुछ स्टेट में ब्रेजा के प्राइसेस 15 टू 16 लाख भी क्रॉस कर रहे हैं, वहां पे आप एक काम अच्छा ये कर सकते हैं, आप grand vitara का डेल्टा या फिर जीटा वेरिएंट कंसिडर कर सकते हैं। हाँ, फीचर डेल्टा और जीटा वेरिएंट में शायद ब्रेजा के टॉप वेरिएंट जैसे आपको ना मिले, लेकिन आपको उसी प्राइस में एक मिड साइज एसयूवी मिल जाएगी। अब ये चीज तो आप जानते हैं कि ये जो कार है वो basically Toyota Urban Cruiser Hyryder की सिबलिंग है। लेकिन गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इसका जो फ्रंट का लेआउट है पूरा वो कंप्लीटली डिफरेंट है टोयोटा अर्बन क्रूजर हाईराइडर के कंपैरिजन में। ये बेसिकली काफी हद तक इंटरनेशनल मार्केट में जो आपको एस क्रॉस आती है उसकी तरह लगती है, स्पेशली इसका फ्रंट का फेसिया। क्योंकि टॉप वेरिएंट हमारे सामने है, अल्फा वेरिएंट हमारे सामने है, तो इस वजह से फीचर में आपको यहाँ पे कोई भी कमी देखने को नहीं मिलने वाली। फ्रंट में आपको मिलते हैं यहाँ ऊपर के साइड एलईडी डीआरएल्स, और मजे की बात तो ये है कि एलईडी डीआरएल्स के अंदर ही इंटीग्रेटेड है इसके टर्न इंडिकेटर्स, यानी कि डीआरएल्स और इंडिकेटर्स सेम ही हाउसिंग में प्लेस किए गए हैं। उससे थोड़ा सा नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे मिल जाते हैं आपको फुल एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स का सेटअप, जो कि अगेन काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। इंटेंसिटी आप देख सकते हैं लाइट की काफी ज्यादा अच्छी है। और जैसे मिडिल में आते हैं तो आपको यहाँ पे इंटरनेशनल स्पेक वाली एस क्रॉस वाला फील आएगा। यहाँ पे बीच में सुजुकी का आपको बड़ा सा लोगो मिलता है और ग्रिल के ऊपर की गई है क्रोम से गार्निशिंग। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आप फ्रंट की ग्रिल में देख सकते हैं कि, कि सुजुकी के लोगो के नीचे की साइड आपको यहाँ पे एक कैमरा दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा का जो फीचर मिलता है उसके लिए कैमरा यहाँ पे ग्रिल में प्लेस किया गया है। तो ओवरऑल जो फ्रंट का प्रोफाइल है इसका वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है और इसे एक बोल्ड और एसयूवी लुक ऑफर कर रहा है।
बाकी अब आप मुझे नीचे देख कमेंट्स में बताइए कि आपको अर्बन क्रूजर हाईराइडर और grand vitara दोनों में से कौन सी कार ज्यादा अच्छी लगती है लुक वाइज। तो हमारे पास जो करंटली वेरिएंट है वो Mild Hybrid वाला वेरिएंट है। तो यहाँ पे जो आपको इंजन मिलता है वो मिलता है Maruti Suzuki का के फिफ्टीन वन पॉइंट फाइव लीटर का naturally aspirated petrol engine with mild hybrid technology, जो कि आपको ब्रेजा में भी मिलता है, आर्टिगा में भी मिलता है, एक्सएल सिक्स में भी मिलता है। फोर सिलेंडर यूनिट के साथ आता है आपको ये इंजन और काफी ज्यादा रिफाइंड है और परफॉर्मेंस भी आपको डिसेंट ही देता है। बाकी इसमें आपको एक Strong Hybrid वाला वर्जन भी मिलता है जिसमें आपको मिलता है टोयोटा का 1.5 लीटर का naturally aspirated petrol engine with self charging strong hybrid technology, जिससे आप इस कार को प्योर ईवी मोड पे भी ड्राइव कर सकते हैं। अभी मेरे पास करंटली वाला वर्जन तो है नहीं, तो इस वजह से मैं उसकी बात यहाँ पे नहीं करूंगा। लेकिन अगर आपको उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जानना है तो आप टोयोटा अर्बन क्रूजर हाईराइडर वाली हमारी वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि वो वाला वर्जन आपको कैसा देखने को मिलने वाला है। अब आते हैं इसकी साइड प्रोफाइल में, और यहाँ पे साइड प्रोफाइल आप देखेंगे तो काफी हद तक आपको इसकी side profile Toyota Urban Cruiser जैसी लगने वाली है। जैसे कि फ्रंट फेसिया बिल्कुल ही डिफरेंट था अर्बन क्रूजर के कंपैरिजन में। यहाँ पे बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ एक ही डिफरेंस है जो है एलॉय व्हील्स का डिफरेंस, क्योंकि यहाँ पे आपको मिल जाते हैं 17 इंचेस के एलॉय व्हील्स और उसके ऊपर आपको ब्रांडिंग की गई है ऑब्वियसली Maruti Suzuki की, जो कि टोयोटा से डिफरेंट है। बाकी साइज आप एक बार देख सकते हैं, इसका मिड साइज एसयूवी है गाइस ये। तो यहाँ पे ऑब्वियसली इसकी लेंथ जो होगी वो क्रेटा, सेल्टोस, एस्टर और, और इस सेगमेंट में जो दूसरी कार्स आती है उनसे काफी ज्यादा है और सही मायनों में काफी हद तक ये Maruti Suzuki की कार लगती भी नहीं है। बाकी डोर हैंडल की बात करें तो आपको बॉडी कलर यहाँ पे डोर हैंडल्स दिए गए हैं। और ओआरवीएम्स की बात करें, ओआरवीएम्स के नीचे आपको यहाँ पे अगेन कैमरा मिल जाता है आपको, जैसे कि फ्रंट और रियर में मिलता है। रियर प्रोफाइल की बात करें तो अगेन यहाँ पे डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा टोयोटा अर्बन क्रूजर हाईराइडर के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पे जो आपको एलईडी टेल लैंप्स का सेटअप मिलता है वो काफी डिफरेंट है अर्बन क्रूजर हाईराइडर के कंपैरिजन में। मिडिल में आपको मिल जाती है grand vitara की ब्रांडिंग, सुजुकी का लोगो, और रियर ग्लास पे आपको मिलता है रियर वाइपर एंड डीफॉगर का ऑप्शन। अब गाइस ओपन करते हैं इसका बूट स्पेस, और बूट स्पेस की बात करें गाइस तो यहाँ पे आपको जो बूट स्पेस मिलता है वो काफी बड़े साइज का मिलता है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी बैटरी पैक का यहाँ पे सेटअप नहीं लगाया गया है। जैसे आप इसके Strong Hybrid वाले वर्जन की तरफ जाएंगे तो वहां पे आपको एक बैटरी पैक मिलता है इसके बूट में, तो डेफिनेटली बूट स्पेस वहां पे थोड़ा सा कम हो जाएगा। बाकी गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं बूट स्पेस का काफी ज्यादा बड़ा है। पार्सल ट्रे भी आपको यहाँ पे दे दी गई है, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है बूट को एनहांस करने के लिए। स्पेयर व्हील की बात करें तो स्पेयर व्हील अगेन आपको यहाँ पे 17 इंचेस का मिलता है और सेम ये उतने ही साइज का है जितना कि आपको इसके एलॉय व्हील्स मिलते हैं। ऑल्दो ये जो स्पेयर व्हील है वो आपको स्टील रिम के फॉर्म में मिलता है। आप क्विकली चलते हैं इसके इंटीरियर में और आपको इसके फीचर्स एक बार चेकआउट कराते हैं। ऑलराइट गाइस, एक बार फिर से आ गए हम grand vitara के इंटीरियर में। ये आप देख सकते हैं कि 360 डिग्री कैमरा का जो मैं फीचर आपको बाहर बता रहा था वही सेम यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। और ये काफी हद तक इंफोटेनमेंट सिस्टम बलिनो से इंस्पायर्ड है, जो कि आपको टोयोटा अर्बन क्रूजर में भी बिल्कुल एग्जैक्ट इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा। ये कीज हो गई इसकी अल्फा वेरिएंट है, इस वजह से आपको यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे।
एक फीचर यहाँ पे आपको Mild Hybrid में नहीं मिलेगा, वो होगा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का फीचर। ये डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का जो फीचर है वो आपको Strong Hybrid वाले वर्जन में ही मिलेगा। तो यहाँ पे आपको एनालॉग वाला मिल रहा है, जिसमें लेफ्ट साइड में आपको टैकोमीटर मिलता है और राइट साइड में मिलता है स्पीडोमीटर। मिडिल में ये स्टीयरिंग व्हील आपको फैमिलियर होंगे, आप Maruti Suzuki की दूसरी कार्स में भी आता है। और यहाँ पे आपको मिल जाते हैं पेडल शिफ्टर्स के ऑप्शन, क्योंकि हमारे पास जो वर्जन अभी इस वक्त वो है ऑटोमेटिक वाला वर्जन, वो भी अल्फा वेरिएंट के साथ। लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे मिल जाते हैं ऑडियो कंट्रोल्स के बटन्स और वॉइस कंट्रोल्स के बटन्स, और ये है क्रूज कंट्रोल। इसके अलावा एक और फीचर Maruti Suzuki के सभी कार्स में आजकल आ रहा है, वो है हेडअप डिस्प्ले। लेकिन जो हेडअप डिस्प्ले है वो आपको Strong Hybrid वाले वर्जन में मिलेगा। टच रिस्पॉन्स की बात करूँ तो टच रिस्पॉन्स इसका काफी जबरदस्त है और Android Auto and Apple CarPlay wireless support करेगा ये। 360 डिग्री कैमरा का भी क्वालिटी काफी अच्छी लग रही है यहाँ पे। कैबिन की बात करूं तो कैबिन जो है वो काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है। स्पेशली अगर हम टोयोटा की कार्स की बात करें तो उनकी कार्स में इंटीरियर हमें ज्यादातर देखने को मिल जाते हैं इस टाइप के प्रीमियम इंटीरियर, जैसे कि फॉर्च्यूनर में भी मिलता है, इनोवा में भी मिलता है, कैमरी में भी मिलता है। लेकिन जब बात करें Maruti Suzuki की तो आपको पहले तो बैठ के बहुत ज्यादा यकीन नहीं होगा कि ये Maruti Suzuki की कार है, बट जब आप देखेंगे कि हाँ नेक्सा में आपको प्रीमियम प्रोडक्ट्स वैसे भी देखने को मिल जाते हैं अगर हम अरीना के कंपेरिजन में बात करें, तब जाके आप ये चीज मान पाएंगे कि ये कार जो है वो Maruti Suzuki की ही है, भले ही टोयोटा के साथ मिलकर उन्होंने बनाई हो। बाकी गाइस ट्रांसमिशन की बात करो तो ये जो ट्रांसमिशन है वो आपको एटी ट्रांसमिशन मिलता है। जनरली आपने Maruti Suzuki की कार्स में एजीएस देखा है या एएमटी जिसे हम कहते हैं वो देखा है, या कभी बलेनो में सीवीटी आ जाता था तो आपने वो वाला ट्रांसमिशन देखा है। लेकिन जो एटी ट्रांसमिशन है वो Maruti Suzuki की कार्स में बहुत ज्यादा कॉमन नहीं है। लेकिन अच्छी बात यह है इस ट्रांसमिशन की, ये ट्रांसमिशन स्मूथ भी होता है और परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी खासी प्रोवाइड करता है। क्योंकि टॉप वेरिएंट है इस वजह से यहाँ पे आपको सिक्स एयरबैग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, सनरूफ आपको यहाँ पे मिल जाएगी और काफी बड़े साइज की सनरूफ है, पैनोरामिक सनरूफ है। इतनी बड़ी साइज की सनरूफ है कि मुझे यहाँ पे फ्रंट सीट में आपको दिखाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा कैमरे से, लेकिन जब मैं इसकी रियर सीट में बैठूंगा तो सबसे पहले मैं आपको इसकी सनरूफ ही चेकआउट कराऊंगा। बाकी यहाँ पे आपको Maruti Suzuki की कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है, ऑटो डिमिंग आईआरवीएम मिल जाता है, को ड्राइवर साइड यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर मिल जाएगा एक, और यहाँ पे आपको ड्राइवर साइड अगेन एक वैनिटी मिरर मिल जाएगा। कुछ ऐसे से ओपन करते हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो सनग्लास होल्डर आपको यहाँ पे दे दिया गया है, और ये मैं लाइट्स ऑन कर देता हूँ तो लाइट्स आपको यहाँ पे नॉर्मल एक बल्ब की फॉर्म में दी गई है। एलईडी की फॉर्म में होती तो थोड़ा सा ज्यादा प्रीमियम और टच आ जाता। चलते हैं क्विकली इसकी रियर सीट में और देखते हैं कि वहां से आपको कैसा लेआउट मिलता है। हाँ, मैं आ गया हूँ इसकी रियर सीट में और सबसे पहले मैंने ओपन किया है इसकी सनरूफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइज, इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ तो मिलती ही मिलती है, लेकिन ये जो पैनोरामिक सनरूफ है वो अपनी सेगमेंट में सबसे बड़ी सनरूफ है और क्रेटा में भी आपको इतनी बड़ी साइज की सनरूफ नहीं मिलती है जितना कि आपको grand vitara और टोयोटा अर्बन क्रूजर में मिल रही है। अगर मैं बात करूं पूरे इंटीरियर की तो रियर से जो फ्रंट का कैबिन है वो कुछ इस टाइप का लगता है और काफी ज्यादा प्रीमियम, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका इंटीरियर लगता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे अपनी हाइट की तो मेरी जो हाइट है वो है नियरली फाइव फीट एट इंच और यहाँ से मेरे लिए लेग रूम काफी जबरदस्त है।
हेडरूम की बात करें तो हेडरूम यहाँ पे थोड़ा सा कम आपको मिल जाता है। अगर आपकी हाइट मेरे से ज्यादा होगी तो डेफिनेटली आपका हेड यहाँ पे टच होने के चांसेस हैं। ऑल्दो अगर मैं बात करूंगा इस कंफर्ट की तो कंफर्ट यहाँ पे काफी जबरदस्त है। सीट जो है उनका अंडर थाई सपोर्ट हो या रेक्लाइन एंगल हो, दोनों ही जबरदस्त है। इसके अलावा सीट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी प्रीमियम टाइप की लग रही है, क्योंकि यहाँ पे अगेन आपको डुअल टोन फिनिशिंग दी गई है। ये आपको आर्मरेस्ट मिल जाती है और यहाँ पे आपको कप होल्डर दे दिए गए हैं। तीन हेडरेस्ट आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं। ऑल्दो एक चीज मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि मिडिल में जो पैसेंजर बैठा होगा उसे यहाँ पे अपने फीट रखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम इसलिए हो सकती है क्योंकि यहाँ पे आपको रियर एसी जो वेंट मिलता है उसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे रुकावट आ जाएगी। मोर ओवर यहाँ पे जो आपको ट्रांसमिशन टनल मिलती है वो भी थोड़े से बड़े साइज की लगती है। Maruti Suzuki हो या टोयोटा हो, कुछ भी कह लीजिए, उन्होंने छोटी छोटी डिटेलिंग का यहाँ पे काफी जबरदस्त ध्यान रखा है। पहली बार मैं यहाँ पे ये कह पा रहा हूँ कि Maruti Suzuki की कोई कार ऐसी आई है जिसमें फिट एंड फिनिशिंग में यहाँ पे मुझे कोई भी कंप्लेन नहीं हुई। तो गाइस अगर मैं फीचर स्पेस और सब कुछ कंपाइल करके पूरा एनालाइज करके आपको एक रिपोर्ट बताऊं तो डेफिनेटली ये कार काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट बन जाती है। स्पेशली अगर मैं उन लोगों की बात करूं जो 15 to 16 lakh on road price में ब्रेजा को कंसिडर करने वाले हैं, तो उसकी जगह आप इसका लोअर वेरिएंट ले सकते हैं। जरूरी नहीं कि आप अल्फा वेरिएंट तक ही जाएं, आप इसका डेल्टा वेरिएंट या जीटा वेरिएंट कंसिडर कर सकते हैं और अच्छी खासी आपको एक कार मिल जाएगी जो कि स्पेस भी डिसेंट है। और बात करूं ये नेक्सा का प्रोडक्ट है और यहाँ पे आपको फिट एंड फिनिशिंग में कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी। तो अब आप हमें नीचे दे कमेंट्स में बताइए कि आपको कैसे लगी grand vitara, और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.